प्रधान मंत्री के तौर पर शपत लेकर नरेंद्र मोदी ने अपनी विदेश नीती का पहला संकेत दिया था जल्द ही जब उनके पहले विदेश दौरे की घोशना हुई तो संकेत और साफ हो गया मोदी विदेश नीती के मामले में नया मंत्र दे रहे थे पढ़ो सी पहले नेबर्स फरस्ट 15 जून 2014 नरेंद्र मोदी भुटान के पारो एयरपोर्ट पहुचे पारो से राजधानी थिंपो की आत्रा सडक मार्क से तैकी रास्ते भर युबाओं, महिलाओं, बुज़ुर्गों से मिलते चुलते मैंने पहली बार देखा कि भारत के प्रधान मंत्री गाड़ी रोक कर सब लोगों से मिल रहे हैं यह हमारे लिए एक नया एक्सपीरियंस था इसी तरह जब वो कटमंडू गए हजारों से लोग रोड पर ठहरे वे थे और प्रधान मंत्री कई बार रोक कर बाहर निकले और उनकी सेक्यूरिटी के लोग तो बहुत ही परेशान थे मैं तब भी मौजूद था जब वो पहली बार स्री लंका गए तक्रीबन अठाईस साल से कोई प्रधान मंत्री स्री लंका गए नहीं थे और वो भी जाफना अगें रिस्क टेकिंग जहां पर मुश्किलें होती हैं वहां पर भी लीडर्स जाते हैं डिस्प्ले आफ लीडर्शिप का एक नया एक्जाम्पल दिखाये दिया है 25 दिसंबर 2015 को भारत ही नहीं दुनिया भी ये देखकर अवाक रह गई रूस के बाद अफगानिस्तान होते हुए सीधे भारत लोटने की जगह मोदी लाहौर के हवाई अर्दे पर जा पहुँचे संबंधों को सुधारने के लिए खत्रे उठाने की ये इंतहा थी मोदी पाकिस्तानी सेना के हेलिकॉप्टर में बैठ कर नवाज शरीफ के घर पहुँचे पाकिस्तान के प्रधानमंद्री को जन दिन की बढ़ाई दी लेकिन पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आया उरी के बाद पुलवामा की घटना को अंजाम दिया मोदी ने सर्जिकल स्ट्राइक से आगे जाकर एर स्ट्राइक का रास्ता आख्तियार किया परिणाम गंभीर हो सकते थे सामरिक तोर पर भी कूटनीतिक तोर पर भी पाकिस्तान हमेशा यही कहा करता था जो अगर हमारे उपर हमला हुआ तो हमारे पास भी न्यूकले वैपन्स हैं न्यूकले वैपन्स कोई कोई मुझिएम में रखने के लीए नहीं किया है हम उसका इस्तिमाल करेंगे परंतु इनका यह जो खोक्स था इनका जो भाक मेल था पाकिस्तान को उन्होंने एक दम उसको खत्म कर दिया है अब पाकिस्तान का जो भी लीडर्शिप है वो कोई भी ये नहीं कहता है जो हमारे पास nuclear weapons है बोदी ने सोच समझ कर ये फैसला लिया था ये एक appropriate response है ये international law के अंदर admissible है तो इसलिए ना वो बात उठी security council और UN में ना इसके बारे में किसी ने उठाया पाकिस्तान के साथ मोदी ने जैसी नर्मी और सक्ती दिखाई वैसा ही चीन के मामले में भी रहा चीन के साथ संबंध सुधार ने और सीमा विवाद हल करने के लिए मोदी ने अपने ग्रिह राज्य गुजरात में चीन के राष्ट्रपती शी जिन्पिंग का स्वागत किया पर चीन कहां बदलने वाला था डोकलाम से लेकर लद्दाख तक भारत के मिजाज को परखने की कोशिश की सीमा पर तनाव पैदा कर घुसपैट की कोशिश कर लेकिन मोदी की अगवाई में ये नया भारत था हर मोर्चे पर चीन का डट कर मुकाबला किया पर चीन के लुद पर तनावर स्प्टनाव प्रोचेश की कि अगलतार के भूट का जब साथनी कोशिश की कर घूट अपनiernud only in Kalwan Valley in building up and putting our troops in a highly aggressive stance against them on the Himalayas are all signs of India now being more clear-eyed about the danger China opposes. भारत माता की पड़ोसी देशों की चुनोतियों से असरदार ढंक से निपटने वाले मोधी, बड़ी महाशक्तियों के साथ भी उतने ही सहज नजर आए. रूस के साथ पुराने रिष्टे मजबूत बनाए रखे, तो अमेरिका के साथ दोस्ती की नई कहानी लिखी. सितंबर 2014 में बतौर प्रधान मंत्री मोधी पहली बार अमेरिका पहुचे. अमेरिकी शासन के सबसे बड़े प्रतीक वाइट हाउस में राश्ट्रपती बराक ओबामा ने मोधी को दावत दी. कूट नीथी के जानकारों के लिए आश्चर ही की बात थी, कि कैसे रूस और अमेरिका दो विपरीद ध्रुगों के साथ भारत के रिष्टे उतने ही मजबूत थे. एक की उनमें डबल टॉक नहीं है, जो एक जगा कहते हैं वो दुसरी जगा भी वही कहते हैं. पश्चिम एशिया के मामले में भी मोदी भारत के हितों के रक्षा करने में कामयाब रहे. एक तरफ इसराइल के साथ दोस्ती प्रगाड करने की सफल कोशिश, तो दूसरी तरफ मुस्लिम बहुल अरब देशों के साथ संबंधों को नई उंचाई पर ले जाना. मोदी के आलोचक अवाक रह गए. जब एक के बाद एक अरब के तमाम बड़े मुसलिम देशों के सर्वोच नागरिक सम्मान मोदी को दिये गए. सामरिक व्यापारिक रिष्टे लगातार मस्बूत हुए. उन पे जो इंप्रेशन आपने क्रियेट किया उसकी एक एक एक्स्प्रेशन. भारत की सामरिक आर्थिक जरूरतों के हिसाब से द्विपक्षिय संबंध मजबूत करने में लगे मोदी. अंतरराष्ट्रिय मंचों पर भी कई प्रमुख मुद्दों पर अगवाई लेते दिखे. मामला चाहे जलवायू परिवर्तन का हो, अंतराश्ट्रिय सोलर अलायंस का हो, या फिर कार्बन फुट्प्रिंट कम करने का, मोधी ने बहुराश्ट्रिय मंचों पर अगवाई ली ये नया भारत था, जो अंतरराष्ट्री मंचों पर नई पहल का विरोध करने वाला नहीं, उसको आगे बढ़कर ले जाने वाला था जो फिर जी ट्वेंटी का प्रस्ताव बन गया, तो करप्शन एक इशू था, दूसरा इशू था आतंकवाद अमेरिका के जो है क्लाइमेट जार कहा जाते हैं, जॉन केरी जो पहले सेनेटर रह चुके हैं और वो पहले उनके विदेश मंत्री भी रह चुके हैं, उन्होंने भारत को बहुत ही प्रशंसा किया, उन्होंने कहा कि क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए भारत ने अभी ग्लोबल लीडर्शिप ले रहा है और डेमोंस्ट्रेट कर रहा है कि हम अर्थनेतिक विवस्ता भी आगे बढ़ सकते हैं और कारवन फूट्प्रिंट भी कमा सकते हैं तो ऐसे बहुत सारे उधारन है इसके वज़े से मोधी जी के नेत्रतु में भारत का जो चित्र है इंटर जगत, खेल खिलाड़ी, युवा, सभी को अपने साथ जोड़ने की कोशिश की जनता को एक दूसरे के करीब लाने की कोशिश थी तो वह जब आस्ट्रेलिया जाने के बाले में बात्चीत हुई उनके साथ तो कोई और लोग भी थे तो उन्होंने कहा मुझे कि यह बताओ क कि यह बात्चीत होगे डिप्लोमेसी के बारे में लेकिन ऑस्ट्रेलियन अवाम क्या पसंत करते हैं तो हमने कहा कि जाब वह हमारे जैसे क्रिकेट के नशे में हैं तो उन्हों कहा क्या कि एक मिल्बर्न जहां दुन्या में सबसे बड़ा क्रिकेट ग्राउंड है कि वहां एक फंक्शन रखें जहां वह भारत के टीम के गावासकर कपिल देव जैसे लोग यहां से ले जाएं और वहां उस तरह की मिलापो पब्लिक के सामने उससे मुझे यह समझ आया कि यह पब्लिक क्या सोचेगी चाहिए वो देश में हो या विदेश में हो इसमेर बहुत दिल्रस में कियेते हैं कूट निदी को सिर्फ दो देशों की आपचारिक बाचीत तक सीमित नहीं किया वो भी महज दो-चार बैठकों तक मोदी के विदेश दोरे में बैठकों मुलाकातों की तादाद बढ़ी हमारी जो स्पीड या पेश जो थी न वो थी 5-6-7-8 मीटिंग की जादा से जादा अब वहां से जब हम गए 10-12-15 मीटिंग एक दिन में तो आप ही समझे कि एक किसम से आप T20 के स्पीड में टेस्ट मैच खेल रहे हैं क्योंकि यह एक टाइम नहीं है यह लगाता चलता रहता है और मैं तो कभी-कभी मैं हैरान हूँ कुछ ऐसे ट्रिप्स हैं कि हम छे दिन में पांच देश करते हैं रात को प्लेन में पांच दिन के ट्रिप में तीन दिन प्लेन में सोते हैं तो क्योंकि वो उनमें है वो मने अपने आप को भी में जैसे वो कते हैं इंग्लिश में कहते हैं ना यू डोंट स्पेर यॉर्शल इन शिर्फ इन श्रविश मोधी अंतरराश्ट्रिय मंच पर तेजी से अपनी जगह मजबूत कर रहे थे वैश्विक लोगप्रियता बटोर रहे थे लेकिन सबके मन में सवाल ये कि आखिर जो व्यक्ति पी-एम बनने से पहले कभी केंद्र में मंत्री तक ना रहा हो अंतरराश्ट्री मामलों की इतनी गहरी समझ कैसे रखता है इतना सफल कैसे है उन्होंने एक बार मुझे कहा मैं अमेरिका घूम चुका हूँ पर मैंने ग्रेहाउन बस में किया है हम लोग प्लेन या रेल गारी में करते थे तो बहुत उनकी ट्रावल्स आप देखिए जगा जगा गए कहीं वो कभी अब साउट अमेरिका के बात करते हैं तो उसकी वो कहते हैं हाँ जब मैं उस साल जब मैं गया था तो एक तो उनको बहुत जीवन का एक्सपीरियंस और दूसरा जो आप कह रहें क्योंकि वो पहले सरकार में नहीं थे तो एक किसम से फ्रेश थिंकिंग है तो वो एक्सपीरियंस और यह फ्रेश थिंकिंग को अगर आप साथ जोड़ें तो मुझे लगता है कि आज की जो विदेश नीती जो है आप समझ पाएंगे मोधी के विदेश दौरे सिर्फ भारत को अंतर राष्ट्रिय कूठ नीती के मंच पर उचा उठाने के लिए नहीं थे मोधी ने विदेश प्रवास के दौरान अप्रवासी भारतियों के आत्म विश्वास को बढ़ाया मैंने कहां जिसको हिंदुस्तान वापिस आना है जल्दी आये देर मत कीजिए तब मुझे पता नहीं था कि यह दाई तो मेरे जिम्मे आने वाला है लेकिन आप यह रहने वाला हर जेखती कितने ही सालों से अमेरिका में बसा हो अब उसको भी लगने लगा है एक पैर तो हिंदुस्तान पर रखना ही चाहें प्रश्रक्षन ने है और क्या चब काम करने वाले लोग एप एक पहले कही सारे डॉक्टर्स भी है पही सारे देशों में अपने नर्सेज भी जाती है तो यह सब लूग जो है वो आज मोदी जी के वजह से उनको उस देश में रिकर्विशन गेला है वहां के देश के लोगों को भी एसा लग रहा है कि यह एक ऐसा फोर्स है कि जिनका आईसी एक ताकत है कि जिनकी हमने पहिशार करनी चाहिए कौन भारतिय होगा जिसको इस बात का गर्म न हो कि आज ब्रिटिस पार्लमेंट के सामने महतमा गांधी खड़े हो इससे बड़ा गर्मता होगा विदेश में बसे भारतियों का मान सम्मान बढ़ाने में लगे मोदी की कूट नीती का महत्वपूर्ण हिस्सा रहा भारतिय संस्कृती और इसके बड़े प्रतीक चिन चाहे अंतर्राष्ट्री मंचों पर हिंदी का इस्तिमाल हो या भारत की हजारों वर्ष पुरानी विरासत से दुनिया का परिशे कराना हो पी-एम के तौर पर संयुक्त राष्ट्र की पहली ही बैठक में शामिल होते हुए मोदी ने इसकी शुरुवात की 21 जून को अंतर्राष्ट्रिय योग दिवस के तौर पर पूरी दुनिया में मनाने का प्रस्ताव रखा रेकोर्ड समय में मोदी का ये प्रस्ताव मान लिया गया पूरी दुनिया में योग को आपचारिक मानेता मिल गई दुनिया जो है भारत को जानना चाथती दुनिया समझती है कि हमारी एक personality है, हुआरी एक culture है, tradition है, civilization है तो भारत का Prime Minister चो है उसको World Stage में अगर ये express ना करे, तो फिर बात नहीं बन तिया। तो मैं कहूंगा जो भाषा से ज्यादा वो पॉट-न पैकेजड जो है जिस तरीके से वो carry अपने आपको carry करते हैं जैसे वो दुनिया की global agenda पे उनका प्रभाव होता है जैसे आपने देखा पर इसमें क्या हुआ आपत्ती को अवसर में बदलना प्रधानमंत्री मोदी को भली भांती आता है मोदी को ये मौका कोविट के विश्व व्यापी प्रकोप ने दिया भारत को इस संकट से निकालने में लगे मोदी ने वैश्विक मंच पर भारत की वसुधैव कुटुम्बकम की सोच को व्याभारिक तोर पर पूरी ताकत से सामने रखा चाहे दुनिया के जादातर देशों को दवा की सप्लाई करनी हो या वेंटिलेटर्स की या फिर टीके की मोदी ने भारत के दरवाजे सब के लिए खोल दिये वैक्सीन मैत्री मिशन के तहट दुनिया के तमाम देशों को कोविट से बचाव करने वाले टीकों की सब्लाई की प्रती दिन हम जितने टिका लगाते हैं बहुत सारे देश हैं जो उनका टोटल टिका करन उतना ना हो इसकी वजए से एक भारत की भी चित्र बदलने लगी है और जो हमने मदद किया अन्या देशों को यह सुनके बहुत लोग आश्चरे होते हैं कि हम 80 से 90 देशों को हमने मद क्या या तो उनको दवाई भेजा या पी-पी किट भेजा या रिलीफ मेटीरियल भेजा या टिका वैक्सिन हमने भेजे दुनिया जब चीन से पहले कोविट के भयावह दौर से गुजर रही थी चीन अपने विस्तारवादी अजेंडा को आगे बढ़ाने में लगा था आसपास के छोटे पडोसी देशों के इलाकों में गुसबैट से लेकर आस्ट्रेलिया, जापान और भारत के साथ आक्रामक रुख अक्तियार करने में कोविट की चुनोतियों के बीच मोदी, अमेरिका, जापान और आस्ट्रेलिया के साथ मिलकर चतुश कोणिये सुरक्षा संबाद की राह पर आगे बढ़े जिसे दुनिया अब कौड के तौर पर जानती है और चीन इससे सबसे अधिक बॉखलाया हुआ लेकिन ये सिर्फ चीन के सामने साजा मोर्चा नहीं बलकि उससे भी आगे विकास की राह पर साजा ठंग से आगे बढ़ने की कोशिश है प्रधान मत्री मोदी ने कहा है पूरी दुनिया की बहतरी के लिए ये एक इनिशेटिव है ये एक इंस्ट्रुमेंट है तो इसलिए इसकी शुरुवात तो हुई थी मैरिटाइम सेक्यूरिटी के इशू से चीन की आकरामक्ता को देखते हुए परंतु अब अगर हम देखें तो इसमें चाहे वो क्लाइमेट चेंज है चाहे कुवड नाइटीन है इमर्जिन टेक्नॉलोजीज है एई आई है फाइवजी है एजूकेशन है इंफरस्ट्रक्चर है तो जैसे जैसे कॉड का विकास होगा वैसे वैसे इन चार मुलकों में जो की कॉड के मेंबर है वो आपस में सही होग कर पाएंगे और इंडो पेसिफिक में जो बड़े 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 बदलाव आये हैं जैसे कि चीन का एक राइज हुआ है या चीन का एक उत्थान हुआ है उसकी वज़ए से जो आजकल कुछ जिटलता आये हैं देश के अंदर लगातार मजबूती हासिल करने वाले मोदी दुनिया के मंच पर भी अपनी मजबूत पहचान बना चुके हैं न मैं रुकने वाला हूँ न मैं ठकने वाला हूँ और नहीं जूट के सामने कभी जुकने वाला भारत की साख बढ़ी है मोदी का जल्वा कायम हुआ है मोदी को पसंद करने वालों की संख्या है अनन्त देश में भी, दुनिया में भी मैं पहली बार 1977 में मैंने फोरेंट सर्विस जोईन की थी तो मुझे करीब 40 साल, 45 साल हो गया इसमें मैं कहूंगा बहुत फरक आया है फरक आया है, क्रेडिबिलिटी की फरक है स्टेंडिंग की फरक है, कल्चर की फरक है आजकल हमारे बारे में कहाता है कि हम फर्स्ट रेस्पॉंडर है विश्व गुरू बनने के लिए जो भारत का एक भुमिका था सदियों से पहले और ये कोलोनियल टाइम्स में इसको हम भूल गये थे इसको कैसे हम री डिस्कावर करें इसको मोदी जी ने बहुत अच्छी तरह से कमिनिकेट कर चुके है अनिकेट, अविरल, अजीद, अडिग या फिर सवासो करोड से अधिक आबादी वाले राष्ट्र का प्रतिनिधी जिसकी देश दुनिया में सिध्धियां हैं अनन्त मोदी को विश्व समुदाए अलग-अलग रूप में पहचानता है लेकिन खुद मोदी सवासो करोड देश्वासी ये इतिहांस की अमर कथा है उन सवासो करोड देश्वासियों में एक मोदी होगा उससे जदा कुछ नहीं हो ऐसी ही मोदी की पहचान हो वो सवासो करोड में खो गया हो सवासो करोड में लिप्त हो गया हो इत्यास के किसी पन्ने पर नजर ना आता हो अगर ऐसी जिनगी जी करके जाओं अपने आपको पूरी तरह खपा दू आखुत करतू तो उससे बड़ा जीवन का आनन्द क्या होगा यहीं खुशी होगी